अब तुम बचा लो कह रहे हम से तो मतलब मिल नहीं गए बच्चा अब तुम बचा लोग जाने नहीं दे रहे थे डोक्टर लोगो दार की बाहर के खिड़की से तोड़ के अंदर गए जासी में हुई घटना में मारे गए बच्चों का जिम्मेदार कौन है क्या हॉस्पिटल जहां जिन्दगिया बचाई जाती है वहां महज एक शॉर्ट सर्केट के कारण कई नवजात बच्चों की जान चली गई जी हां जासी के महरानी लक्ष्मी भाई मेडिकल कॉलेज में शुकरवार राध बच्चों के वार्ड में आग लगने की घटना ने सबको हिला कर रग दिया वहां पर दस बच्चों की मौत हो गई यह हाथसा करीब रात के 10.45 पर हुआ जब मेडिकल कॉलेज के नियोनेटिकल इंटेंसिफ केर यूनिट यानि की NICU में आग लग दे अधिकारियों का मानना है कि यह आग शॉर्ट सर्केट के कारण लगी जिला मेडिस्ट्रेट अविनाश कुमार ने बताया कि NICU के बहारी हिस्से में मौजूद बच्चों को बचा लिया गया है लेकिन अंदर के हिस्से में मौजूद कई बच्चों की जान नहीं बचाई जा सकी उन्होंने दज बच्चों की मौत की सूचना दी है गटना के तुरंद बाद फायर ब्रिकेट की गाडियां और जिले के वरिष्ट अधिकारी मौके पर पहुँचे प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने मौत को के परिजनों को दो दो लाग रुपए और घायलों के परिजनों को पचास हजार रुपए की मदद की खोशना की है वही मुक्यमंतरी योगी आदेतिनात ने गटना पर गहरा दुक वेक्त करते हुए गायल बच्चों के भैतर इलाज के निर्देश दिये मुक्यमंतरी ने जहासी के मंदलायुक्त और पुलिस उप महानिर्खशक को गटना की जाच कर बारा घंटे के भीतर भीतर रिपोर्ट सौपने के आदेश दिये उपमुक्यमंत्री ब्रजेश पाठक और स्वास्त सचीव मुक्यमंत्री के निर्देश पर तुरंत जहासी रवाना हो गए जहासी के लोकसभा सांसद अनुराग शर्मा ने गटना पर दुखवक्त किया वही सदर विधायक रवी शर्मा भी अस्पताल पत महुँचे और स्थिती का जाइजा लिया अब सवाल ये उटता है कि इतनी बड़ी लापरवाई के लिए जिम्मेदार कौन है क्या ये हादसा प्रशासन की चूक का नतीजा है या फिर सुरक्षा मानकों का पालन ना करने का इस सवाल का जवाब मिलने में अभी वक्त है लेकिन पीडित परिवार का दर्द और सवाल दोनों ही बरकरार है जो लेक आती जब मिला ही नहीं कुछ तब में तर नंने जाती हूं आपने मोग बोला हमाँ बच्चे दिदो कि कोई मिला ही नहीं को देगा को अ किछ लोग बाग गायिक कितने द्वेंगें अजय देना दस दिन का बच्छों को पता ही नहीं है कि कहां है गईती अपता करने है का ले गईती आ भी यहां यह जित्व में लगए शुले जाओ अब तुम बचा दो कह रहे हमसे तो मतलब मिल नहीं रहे नहीं रहे है तो पेला बच्चा देखेन दिखाया नहीं है जैसे याग लगी तो सब लुग दोड़े तो नर्से बाहर के लिए धक्का दे रहे थे अंदर नहीं जाने आगे तो जब अधि रहे जिसके हात में देशी का भी बच्चा आया वी बच्चा आया जैसे निकाले हम लोगों और ल बाहर के खिड़की से तोड के अंदर गय कि जब बच्चे को नेकाला अभी तक हमारे बच्चे का पताई नहीं हैं आपको कुन था हूँ नादीन मेरी लड़की का लड़की के के लिए था 20-25 दिन का 20-25 दिन का कित्रे बच्चे होंगे उसमें। पचानए साथ बच्चे होंगे। तो आपके बच्चे का पता नहीं है? नाई पता नहीं है अब बात की आख विल्दो नावी धोडाएं चालो ह मेरे बच्चे को यह बता रहा है कि आपको बच्चा म्रत घोसिता दिया गया है लेकिन नहीं बदाया कि किस बेस पर मिरत घोसित कर दिया गया है क्योंकि यह मैंने यह पूछा कि आपने किस बेस मेरा बच्चा मिरत घोसित कर दिया गया है तो बोला जा रहा है कि जो आगे बच्चे थे बो बच्चे मतलब निकाल दिये गए थे चिट लगी हुई थी बच्चों के ऊपर तो इसके जारहने लिए बताया जा रहा है कि अगर चिट के हिसाब से अगर रहे ही मिरत गोसित कर रहे हैं तो मेरे पास भी एक बच्चा क के पास पास चित उतरप्रदीश की डिप्टी सीम रजेश पाथक और जहांसी सीम इसने घटना को लेकर क्या जानकारी दी है? सुनें दस बच्चों की दुर्भागे पुर्ण मृत्य हुई है, साथ बच्चों का सिनात्त हो चुकी है, तीन की सिनात्त नहीं हो पा रही है, यह दियावस्यक हुआ तो हम DNA टेस्ट भी कराएंगे, और हमारी सरकार पूरी पीडित बच्चों के साथ है, उनके परिवार के साथ है, और घटना की पुर्णराविती नहीं हो, इस प्रकार की भी ब्यवस्था करने की निर्देश दिये गया है, अभी प्रत्रम दिश्ट्या 24 घंटम रिपोट आएगी, साथ सरकिट से लगना बताया जा रहा है, आक्सिजन कंसेट्रेटर में साथ सरकिट हुआ, इस वज़े सा जो भी बच्चे नहीं मिल पा रहे हैं, अभी हम एक हल्प लाइन नंबर जारी करेंगे, और हम सोयम यहां मानिटर कर रहे हैं, हर इस्तित में हम पीडित परिवारों के साथ करें, जो एनाइसी वार्ड है, एनाइसी वार्ड में चगुन बच्चे भरती थे, और उसमें आग तुरंट फैल गई, और उसमें जिता कोशिश की गई, जिता हम कर पाए, हमने कोशिश की और उसमें से लगभग जातर बच्चों को बहार निकाले गया, सकुशल बच्च निकाला गया है, और दस बच्चे उसमें अभी फिलाल अभी तक कॉलेप्स हो चुके हैं